हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त कपिल। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, देखिए स्वयं की जनवरी 2023 सेमेस्टर की यहां पर एग्जाम की रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुकी है। तो मैंने पिछले दिनों में वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने डिटेल में बताया था कि अगर आप स्वयं से कोई भी कोर्स करना चाहते हैं, टोटली फ्री कोर्सेज आप कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने बताया था कि मैं यहाँ पर जब भी एग्जाम की डेट आती है तो मैं यहाँ पर आपको अपडेट कर दूंगा। तो अब जितने भी लोगों ने वहाँ पर कोर्सेज को ज्वाइन किया था उनकी मेल आईडी पर मेल भी चली गई है, लेकिन मैं आज आपको यहाँ पर सारा प्रोसेस बताऊंगा, एग्जाम की कौन सी डेट आउट की गई है, कैसे आपको यहाँ पर उसके लिए रजिस्टर करना है, ठीक है। तो सारी चीजें आपको यहां पर पता चलने वाली हैं। तो दोस्तों कौन सी वो डेट्स हैं, सभी चीजों को जानने के लिए वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा। तो चलिए अभी ज्यादा टाइम ना लेते हुए कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं और देखते हैं कि हमें किस तरीके से करना है Exam Registration को। देखिए अभी हम कंप्यूटर स्क्रीन पर पहुंच चुके हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने जो जनवरी 2023 में कोर्स को ज्वाइन किया था, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैंने अभी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करके रखा हुआ है। तो यहाँ पर मैंने देखिए जनवरी 2023 में यहाँ पर एक कोर्स को ज्वाइन किया था जो मेरा था यहाँ पर डिजिटल मार्केटिंग का, ठीक है। तो यहाँ पर ये जनवरी सेमेस्टर का है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इस कोर्स को मैंने यहाँ पर ज्वाइन किया था। देखिए digital marketing examination January 2023 registration is open now. तो यहाँ पर जब आप भी अपने कोर्स पर जाकर देखेंगे तो आपको इस तरीके से रिमाइंडर आ गया होगा, ठीक है। वहां पर भी आपको सारी डिटेल बताई गई है। तो मैं भी आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन से दिखाऊंगा। यहाँ पर देखिए इसके रिगार्डिंग आपको मेल भी आई होगी, आपकी ईमेल जो आपने जिससे रजिस्टर किया था, ठीक है, उस ईमेल आईडी पर। और यहाँ पर आपको किस वेबसाइट पर विजिट करना है, देखिए swayam dot N T A dot A C dot in, जहां से आप इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखेंगे एंड इसके लिए यहां पर आप एग्जाम के लिए अप्लाई करेंगे, ठीक है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपको उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहां पर देखिए अभी इसके नोटिस को ओपन करते हैं। तो जैसे हमने नोटिस पर क्लिक किया, देखिए थर्टी फर्स्ट अगस्त को ये नोटिस हमारा आया है, ठीक है। तो चलिए जानते हैं कि इसमें लिखा क्या हुआ है। तो यहां पर देखिए inviting online application form for January 2023 semester exams, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ऑनलाइन सबमिशन इसकी कब से स्टार्ट है, थर्टी फर्स्ट अगस्त से लेकर आप यहाँ पर ट्वेंटी सितंबर 2023 के बीच बीच में आपको यहाँ पर अपने एग्जाम्स के लिए अप्लाई करना है, रजिस्टर करना है, तभी आप एग्जाम देकर अपना सर्टिफिकेट ले पाएंगे, ठीक है, क्लियर। एंड उसके बाद लास्ट डेट यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर के आपको इलेवन फिफ्टी पी एम तक अपनी एप्लीकेशन डेट को यहाँ पर करना है, ठीक है, सबमिट करना है। देन उसके बाद करेक्शन विंडो इसकी कब तक होगी, अगर आपसे कोई मिस्टेक हो जाती है, सबसे पहले तो आपने मिस्टेक नहीं करनी है, क्योंकि जब भी मैं यहाँ पर देखिए ये चीज़ों को करता हूँ, बताता हूँ, तो मैं हमेशा कहता हूँ कि आपको मिस्टेक नहीं करनी है। फिर भी बाद में कमेंट्स आते हैं सर हमसे ये गलती होगी, हमसे ये वाली होगी, कैसे करेक्ट करें। तो करेक्शन विंडो जब ओपन होगी तब आप कर सकते हैं, लेकिन आपको इसकी जरूरत ना पड़े, आपको इस तरीके से ही एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है, ठीक है। ये चीज क्लियर होगी। देन उसके बाद downloading of admit card from NTA website, इसी वेबसाइट से एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा, वो भी मैं आपको वीडियो में बता दूंगा जब यहाँ पर ये डाउनलोड होते हैं। Will be announce later NTA website, इस पर होगा, ठीक है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन, तो यहाँ पर एग्जामिनेशन की डेट देखिए कब होने वाले हैं आपके एग्जाम, 19, 20 एंड 21 अक्टूबर, तीन दिन आपके ये एग्जाम चलेंगे, ठीक है। तो आपने जितने भी कोर्स यहाँ पर एनरोल किए हैं उसके हिसाब से आपकी जो एग्जाम डेट बनती है वो आपको मिल जाएगी। तो आगे अभी देखिए आपकी ड्यूरेशन क्या रहेगी, आपका थ्री आवर्स का ये एग्जाम होगा जिसमें आपको इसे कंप्लीट करना है। और देखिए टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन, ठीक है, शिफ्ट वन एंड शिफ्ट टू, दो शिफ्टों में आपके एग्जाम होंगे। पहला कब होगा nine A M to twelve noon, और उसके बाद शिफ्ट टू में होगा three P M to six P M, ठीक है। तो इन दोनों में आपका ये एग्जाम रहने वाला है।
देन उसके बाद medium of the question paper, आपके क्वेश्चन पेपर का क्या मीडियम रहेगा, English except language course where the question paper will be in respective language only. मतलब कि यहाँ पर देखिए वैसे आपका मीडियम जो रहेगा क्वेश्चन पेपर का वो इंग्लिश रहेगा, लेकिन अगर आपने हिंदी में ही कोई यहाँ पर ऐसा कोई कोर्स है जो हिंदी का ही है तो उसका उसी लैंग्वेज में होगा, ठीक है। और उसके बाद वेबसाइट तो यहाँ पर नोटिस पे मैंने आपको दिखाई दी है। तो यहाँ पर देखिए अब ये चीज़ आपको पूरी क्लियर हो गई है। और अब अगर यहाँ पर देखिए आप देखना चाहें कि आपका कोर्स कौन सा है, देखिए यहाँ पर जनवरी 2023 सेमेस्टर के जितने भी कोर्सेज है उसकी लिस्ट यहाँ पर आपको मिल जाएगी और साथ में उनकी कोर्स आईडी आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ अब आपको पूरी समझ आ गई होगी कि यहाँ पर मैंने आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन से बता दिया है। तो अब आपको अप्लाई करने के लिए क्या करना है, यहाँ पर जब आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे यहाँ पर आपको क्लिक here पर कर देना है क्लिक, ठीक है। आप अभी न्यू कैंडिडेट हैं तो आपको रजिस्टर करना पड़ेगा 2023 सेमेस्टर के लिए, ठीक है। यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर, ठीक है। इन्फॉर्मेशन बुलेटिन को आप यहाँ से रीड कर सकते हैं अगर आप सारी चीज़ों को रीड करना चाहें, ठीक है। नहीं तो मैं आपको यहाँ पर अभी तो सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पर फिर से वही चीज़ें बताई गई हैं। और यहाँ पर देखिए एक चीज़ और आपको देखिए नीचे फीस बताई गई है। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपकी फीस कितनी है, थाउजेंड पर कोर्स आपकी फीस यहाँ पर रहने वाली है आपको एग्जाम देने के लिए और सर्टिफिकेट लेने के लिए। लेकिन अगर आप S C, S T, P W D, O B C candidate हैं तो आपकी यहाँ पर पर कोर्स सिर्फ 500 फीस रहने वाली है एग्जाम देने के लिए। देखिए अगर आप इंस्ट्रक्शन को रीड करना चाहें तो आप खुद यहाँ पर रीड कर सकते हैं, मैं अभी सबको रीड करके नहीं बताने वाला हूँ। यहाँ पर एक नोट दिया गया है, देखिए no request for refund of fee once remitted by the candidate will be entertained by NTA under any circumstances. तो यहाँ पर अगर आपने एक बार एग्जाम के लिए रजिस्टर कर दिया तो आपकी फीस रिफंड नहीं होगी, ये आपको क्लियरली चीज समझ लेनी है। देन और देखिए password must be as per the following password policy, एक उसमें अपर केस होना चाहिए, एक लोअर केस होना चाहिए, at least one numeric value and one special character होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद देखिए आप यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्लिक here to proceed कर देना है, ठीक है, टिक लगाने के बाद। देन आपको यहाँ पर जैसे मैंने आपको रिकमेंड किया था कि आपको अपनी जीमेल आईडी से ही करना है, अगर आपने उससे किया था या फिर जो भी आपने ईमेल के साथ स्वयं पर रजिस्टर किया हो वो आपको यहाँ पर फिल कर देनी है। तो चलिए मैं अभी यहाँ पर फिल कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसको अभी देखिए इसको कर दिया फिल, ठीक है। देन उसके बाद आपको सबमिट एंड सेंड ओटीपी करना है। तो आपकी क्या होगा, देखिए ऑफिशियल जो आपकी ईमेल आईडी होगी उस पर ओटीपी चला जाएगा। यहाँ पर ओटीपी को फिल करने के बाद हमें वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। तो देखिए उसके बाद हमारा ओटीपी अभी वेरीफाई हो चुका है। तो यहाँ पर अपनी आपको सारी डिटेल डालनी है, ठीक है। तो चलिए मैं साथ में आपको सारी डिटेल डालकर यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो देखिए जैसे मैंने ऊपर बेसिक डिटेल्स थी जहाँ पर father's name, mother's name, then उसके बाद डेट ऑफ बर्थ एंड अपने यहाँ पर देखिए पासवर्ड को फिल कर दिया है, उसको कंफर्म कर लिया है और आपको अपना एक आईडी प्रूफ लगाना है, ठीक है। वो आपको लगाने के बाद उसका नंबर फिल करना है। देन उसके बाद आपका सिक्योरिटी क्वेश्चन आएगा, ठीक है, इसे आपको याद रखना है। जैसे कि आपका what is your birth city, तो मैं इसको यहाँ पर लिख देता हूँ, चलिए इसे लिख दिया, ठीक है। ये हमें याद रहेगा कि अगर आप फॉरवर्ड करेंगे तो ये चीज आपके काम आने वाली है, ठीक है। देन उसके बाद आपको यहाँ पर कैप्चा को फिल करना है जो आपको यहाँ पर दिखाया गया होगा। तो चलिए इसे फिल कर लेते हैं। Then submit and get application number पर क्लिक कर देना है। तो मैं एक चीज आपको क्लियरली बता देता हूं, यहाँ पर आपको mother's name and father's name and date of birth में बिल्कुल भी मिस्टेक नहीं करनी है, नहीं तो बाद में यही करेक्शन के लिए मुझे बहुत ज्यादा कमेंट्स आते हैं, ठीक है।
तो ये चीज़ आपको पूरे ध्यान से करनी है। देन उसके बाद देखिए यहाँ पर ओके पर क्लिक कीजिए तो आपकी मेल आईडी पर क्या होगा, आपको मेल चली गई है। देखिए आपकी रजिस्ट्रेशन कंफर्मेशन हो चुकी है। तो यहाँ पर देखिए हमारा एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर आ चुका है। इसे मैंने क्या किया, यहाँ पर कर लिया कॉपी। देन मुझे यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर जाकर इसको पेस्ट कर देना है। एंड यहाँ पर फिर मैंने जो अपना पासवर्ड रखा था उसे मुझे यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। तो चलिए मैं इसे फिल कर लेता हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देना है। तो अभी देखिए हमारा एप्लीकेशन नंबर जो आ चुका था, तो यहाँ पर हमारी क्या हुई है, अभी आपको सारी आपकी एप्लीकेशन यहाँ पर स्टेटस पर आप पहुंच चुके हैं। यहाँ पर देखिए आपको रजिस्ट्रेशन का फर्स्ट स्टेप है, देन उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म का है, उसके बाद फीस पेमेंट का है, ठीक है। तो यहाँ से हमें इसको कंप्लीट करना है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म। तो यहाँ पर देखिए फिर से सारी बेसिक डिटेल आ चुकी है। यहाँ से हमें नेशनैलिटी को सिलेक्ट करना है, यहाँ पर डोमिसाइल, इसके बाद इसे सिलेक्ट कीजिए, ठीक है, हम पंजाब से हैं। देन उसके बाद कैटेगरी, यहाँ पर हमारी देखिए जो भी कैटेगरी है उसे आपको फिल कर देना है, पीडब्ल्यूडी नो। देन यहाँ पर अपने कैप्चा को फिल कीजिए, ठीक है, 9509, ठीक है, ये चीज़ होगी। देन आई एग्री पर क्लिक कर देना है। तो देखिए जैसे हमने आई एग्री पर यहाँ पर क्लिक किया तो उसके बाद आपको यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो देखिए पर्सनल डिटेल्स अभी यहाँ पर सेव हो चुकी हैं सक्सेसफुली। देन उसके बाद एंटर प्रीमिसेस नंबर, मतलब कि यहाँ पर आपको अपना एड्रेस डालना है, ठीक है। ये सारी चीजें फिल करने के बाद आपको फिर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो देन देखिए अभी यहाँ पर हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी यहाँ पर सक्सेसफुली हमने फिल कर दी हैं। तो यहाँ पर देखिए योर करंट रोल, अगर आप कहीं पर वर्क कर रहे हैं, अगर इंप्लॉयड हैं, स्टूडेंट हैं, अदर हैं, तो वो आपको फिल करना है। हम यहाँ पर स्टूडेंट हैं, ठीक है, तो हमने यहाँ पर क्या किया, स्टूडेंट पर क्लिक कर दिया। देन उसके बाद आप कहाँ पर स्टूडेंट हैं, कौन से कॉलेज में है, आपको वो सभी चीज़ें फिल करनी है। लेकिन अगर आप इंप्लॉयड हैं तो यहाँ पर फिर आपका कॉलेज कहाँ का था, ठीक है, आपको यहाँ पर पंजाब यहाँ पर सेलेक्ट मैं कर लेता हूँ, ठीक है, मैं पंजाब से हूँ। देन उसके बाद सिटी मुझे सेलेक्ट कर लेनी है। आपको कहाँ से पता चला इसके बारे में, इंटरनेट कर दीजिए। Motivation for doing this course, कहाँ से आपको मोटिवेशन मिली, यहाँ पर देखिए helpful to my current job मैंने कर दिया। Then are you taking exam for credit transfer, yes कर दीजिए। Can we share your score information, college और इन्फॉर्मेशन, येस करना येस कर दीजिए, अदरवाइज आप नो कर सकते हैं, येस कर देता हूँ मैं, ठीक है। Can we share contact information with potential employers, then no कर देते हैं, अगर येस करना है येस कर दिया यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद फिर से हमें कैप्चा को यहाँ पर करना है फिल, ठीक है, और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर कर देना है क्लिक, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब हमारी कॉलेज डिटेल्स भी यहाँ पर सक्सेसफुली फिल हो चुकी हैं। तो यहाँ पर देखिए फिर आपको अपनी शिफ्ट को यहाँ से सिलेक्ट करना है, ठीक है, और आपकी क्या चॉइस है एग्जाम सिटी के लिए। जैसे कि देखिए मैं पंजाब से हूँ, मैंने यहाँ पर पंजाब पर सिलेक्ट किया। इसके बाद में आपकी कौन सी सिटी से आप करना चाहते हैं, यहाँ पर हमने अमृतसर सेलेक्ट कर लिया। फर्स्ट में अगर अमृतसर चाहिए, ठीक है, उसके बाद फिर से पंजाब, देन हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। सेकंड हम यहाँ पर जलंधर जा सकते हैं, ठीक है, उसके बाद फिर से पंजाब, और उसके बाद अगर हम यहाँ पर जा सकते हैं देखिए पटियाला, ठीक है। तो इन तीनों को हमने सेलेक्ट कर लिया यहाँ पर। फोर्थ में आप फिर से कोई और सेलेक्ट करना चाहें वो कर सकते हैं, नहीं तो इसको आप छोड़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपनी फिर शिफ्ट को चूज करना है, ठीक है। अगर आपका देखिए फर्स्ट टाइम में ये नहीं होगा अटेम्प्ट कि आपको कई बार ये ब्लैंक दिखाता रहेगा, तो आपको थोड़े टाइम बाद इसे ट्राई करना है, हो सकता है इस पर अभी अपडेट चल रही हो, ठीक है। देन उसके बाद क्या प्रोसेस आएगा, यहाँ पर अपलोड डॉक्यूमेंट का प्रोसेस आएगा। देन आपका फाइनली सबमिट हो जाएगा, आपकी फिर पेमेंट होगी और मोबाइल वेरिफिकेशन होगी, ठीक है। तो ये जैसे ये आप सभी चीज़ें ये कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद क्या होगा, आपकी ये Exam Registration हो जाएगी। बाकी की फर्दर आपको सारी चीज़ें आपकी ईमेल आईडी पर पता चलती रहेंगी।
तो यहाँ पर मैंने आपको ये चीज़ें डिटेल में बता दी है। अभी मैं यहाँ पर इसे पूरा रजिस्टर नहीं करने वाला हूँ, मैंने आपको पूरा ओवरव्यू बता दिया है, जो चीज़ें ज़रूरी थी वो यहीं तक थी, ठीक है। उसके बाद आप डॉक्यूमेंट्स अपने खुद अपलोड कर लोगे, सभी चीज़ों को वेरीफाई करने के बाद आप इसे फाइनल सबमिट भी कर दोगे एंड पेमेंट भी कर दोगे, ठीक है। तो मैंने आपको पहले बताया हुआ पेमेंट होगी debit card, credit card and net banking के थ्रू, ठीक है। तो ऐसे आपकी यहाँ पर पेमेंट होने वाली है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको यहाँ पर क्या करना है, स्वयं के जनवरी 2023 सेमेस्टर के लिए आपको यहाँ पर रजिस्टर करना है अपने एग्जाम्स को देने के लिए और सर्टिफिकेट्स को लेने के लिए। तो होप सो वीडियो आपके लिए वैल्यूएबल रही होगी। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो यार लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, तभी आपको आने वाले टाइम में भी ऐसी ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल पाएंगे। और दोस्तों इस चैनल पर आपको जॉब्स की अपडेट और कैरियर में कैसे ग्रो करना है उसकी अपडेट्स प्लस आपको बहुत सारे ऑनलाइन कोर्सेज की अपडेट यहाँ पर मिलती रहेंगी, तो इसलिए हमारे साथ जुड़ी रहिए। तो चलिए जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को अलविदा।